बुवाई के तीसरे चौथे सब्ताह तक निराई गुड़ाई कर एक बार खर्पतवार अवश्य निकाल देना चाहिए इसके बाद भी समय समय पर खर्पतवार निकालते रहना अच्छा रहता है गुड़ाई पांच सेंटिमीटर से अधिक गहरी नहीं करनी चाहिए और ये भी ध्यान रखना चाहिए कि पौधों की जड़ें कट न जाएं बाजरे की अकेली फसल हो तो बुवाई के फौरण बाद अंकुरन से पहले आधा किलो एट्रा जिन के 600 लीटर पानी में घोल का प्रती हेक्टेर छड़काव भी फसल को खर्पतवारों से मुक्त रखने में प्रभावी रहता है बुवाई के 25 से 30 दिन बाद समय है खड़ी फसल में औरवरक देने का वर्षा के आसार वाले दिन नत्रजन की बची हुई आधी मात्रा फसल में देनी चाहिए सिचाई की सुविधा हो तो पौधों में फोटान होते समय, सिट्टे निकलते समय और धाना बनते समय भूमी में नमी की कमी होने पर आवशक्ता अनुसार सिचाई करने चाहिए